क्यूंकि ज्यान ही तो अच्छे और बुरे में अंतर करता है और अपनी अगनी में तपाकर कर्म को शुद्ध करता है और शुभ बनाता है ग्यान ही तो कर्म के उद्कर्ष का चरम बिंदु है और ग्यान ही तो तुम्हें मोह बंधनों से मुक्त कराएगा पार्थ है पार्थ पाप के सागर को केवल ग्यान की नौका ही पार कर सकती है कर्म करो तुम ग्यान से श्रेष्ट ग्यान है धर्म कर्म योग ही धर्म है धर्म योग ही कर्म